हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आज हम मनी के इवोल्यूशन के बारे में जानेंगे, यानी किस तरह से हम तक मनी आई और इसका सोसाइटी में किस तरह से इंट्रोडक्शन हुआ था और आज ये किस तरीके से यूज़ की जा रही है, इन सब के बारे में इस वीडियो में आज हम जानेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि barter system क्या होता है। barter system क्या होता है, जब एक समय में हमारे पास मनी नहीं थी, यानी कोई भी एक्सचेंज का कोई मीडियम स्थापित नहीं किया गया था, यानी कोई ऐसा ज़रिया नहीं था जिसके थ्रू आप एक्सचेंज कर सके सामान को, तो उस वक्त क्या किया जाता था कि कमोडिटी के बदले कमोडिटी एक्सचेंज की जाती थी, यानी गुड्स देकर गुड्स लेकर के एक्सचेंज किया जाता था। जैसे फॉर एग्जांपल एक मान लो व्यक्ति है जिसको जूते चाहिए और दूसरा व्यक्ति है जिसको राइस चाहिए, तो क्या करता था ये लोग, क्या करते थे कि राइस को, जिसको राइस चाहिए उसको राइस दे देते थे और जिसको जूते चाहिए वो जूते ले लेता था। पर इसमें क्या होता था ना कि एक चीज़ में कन्फ्यूज़न होने लगा, क्योंकि जिस व्यक्ति को कभी-कभी क्या होता था कि जिस व्यक्ति के पास जूते हैं उसको राइस चाहिए, पर जिस व्यक्ति के पास राइस है उसको जूते नहीं चाहिए, यानी उसको ये राइस नहीं दे सकता जूतों के बदले, ठीक है। तो क्या होता था फिर यहाँ पर एक्सचेंज पॉसिबल नहीं हो सकता था। यहाँ पर आपको सामने वाले व्यक्ति को ढूंढना पड़ता था जो, जो, जो आपका सामान ले सके, यानी जो आपके पास जो सामान है वो सामान को उसकी ज़रूरत हो, उस सामान की ज़रूरत सामने वाले के व्यक्ति को हो, तब जाके वो आपका सामान खरीदेगा ना। तो ऐसा नहीं हो पाता था जनरली। तो इसके कारण एक प्रॉब्लम आने लगी जिसको नाम दिया गया डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, यानी वांट्स जो है वो दोनों तरफ से होना चाहिए, यानी मेरे पास जो एक्स्ट्रा सामान है, जो सामान मुझे बेचना है वो सामान उस, उसको चाहिए, उसको ख़रीदना चाहिए, होना चाहिए, मीन्स उसकी वांट होनी चाहिए उस सामान की, वो चाह रहा हो कि हम इसका सामान ले सके, तभी जाके वो अपनी सामान हमें देगा ना। तो इस तरह की प्रॉब्लम होने लगी जिसके कारण मनी का इन्वॉल्वमेंट हुआ और हमारे सोसाइटी में मनी आई। barter system को सी टू सी इकॉनमी भी कहते हैं, यानी कमोडिटी फॉर कमोडिटी इकॉनमी। इसमें कमोडिटी के बदले कमोडिटी एक्सचेंज की जाती थी, जिस, जिसकी वजह से इसका, इसको नाम दिया गया सी टू सी इकॉनमी। अब हम जानते हैं कि मनी का इवोल्यूशन किस तरह से हुआ। सबसे पहले मैंने आपको बताया barter system हुआ, यानी कि सबसे पहले क्या होता था, गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज किए जाते थे, ठीक है। नेक्स्ट फिर आया मेटल कॉइन्स, यानी जब मुग़ल पीरियड था या फिर अशोका का पीरियड था, हमारा जो भी हिस्ट्री रही है, उस वक्त क्या होता था मेटल्स के कॉइन्स यूज़ किए जाते थे, कुछ इस तरह के गोल्ड के, ब्रास के, ब्रॉन्ज के, ठीक है। तो इस तरह से मेटल्स के कॉइन्स यूज़ किए जाते थे, सिल्वर के, मेटल के कॉइन यूज़ किए जाते थे। उसके बाद फिर पेपर मनी आया, जो कि हम आज भी यूज़ करते हैं, हमारे नोट्स, बैंक नोट्स जो कि बैंक आरबीआई के द्वारा इशू किए जाते हैं, ठीक है। पेपर मनी के बाद आज के समय में हम प्लास्टिक मनी यूज़ कर रहे हैं, यानी इस तरह के कार्ड्स यूज़ कर रहे हैं जो कि बने तो होते हैं प्लास्टिक के, इस पर इसमें हमारे अकाउंट के पूरे डिटेल्स होते हैं, हम इनसे ट्रांजैक्शन करते हैं, ठीक है ना, एक्सचेंज करते हैं, सामान खरीदते हैं इन प्लास्टिक कार्ड से, जिन, जिस वजह से इनको नाम दिया गया प्लास्टिक मनी। वीज़ा कार्ड हो, मास्टर कार्ड हो, ठीक है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये सब क्या है, ये सब प्लास्टिक मनी के ही एग्जाम्पल्स हैं। तो इस तरह से आज के समय में मैंने आपको बताया कि दो तरह की करेंसी यूज़ की जा रही है, पहला तो पेपर करेंसी और दूसरा प्लास्टिक मनी। कॉइन्स भी यूज़ किए जाते हैं पर वो अलॉय के कॉइन्स होते हैं, मेटल कॉइन्स नहीं होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारे सोसाइटी में या हमारी इकोनॉमी में मनी का इवोल्यूशन हुआ। पहले barter system था, यानी गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज की जाती थी, फिर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आने लगी तो क्या हुआ, मेटल्स कॉइन आए, यानी गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज, इन सब के मेटल यूज़ किए जाने लगे। फिर पेपर नोट्स आया और अभी हम करंट में प्लास्टिक मनी यूज़ कर रहे हैं, एटीएम कार्ड या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के ज़रिए, ठीक है। तो इस तरह से इस वीडियो में मैंने आपको evolution of money बताया। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मनी के फॉर्म्स बताऊंगी और जैसे कुछ functions बताऊंगी। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी इंफॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, बहुत मेहनत लगती है बनाने में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you.